बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। और आप देख रहे हैं salma designing ideas. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही खूबसूरत सा नेक का डिज़ाइन। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने फैब्रिक पे बुकरम को पेस्ट कर लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो तीन इंच है और लंबाई इसकी पंद्रह इंच है। तो इस तरह से इसको फोल्ड करके तय लगा लेंगे। तय लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर सेंटर में पहले सीधी लाइन लगा लेते हैं। तो सीधी लाइन जो है वो मैंने लगा ली है और अब हम इस तरह से दो दो पॉइंट की इस तरह से तिरछी लाइनें लगा लेंगे। तो एक साइड पे हम इसी तरह से पहले लाइनें लगा लेते हैं और दूसरी साइड पे हम बिल्कुल बराबर इसके लाइनें लगा लेंगे ऐसे ही। तो सारी लाइनें जो हैं वो मैंने लगा ली हैं और उसके बाद यहाँ पे मैंने फिरकी में ये सिल्क धागा जो है वो मैंने भर लिया है और अब हम इसको नीचे डब्बी में लगाते हुए मशीन में लगा लेते हैं और उसके बाद अब हम इसके ऊपर जो है सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे ही ये सारी जो हमने मार्क किए हुए हैं इसके ऊपर ये सिलाइयाँ लगा लेंगे। तो इसी दौरान चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखा करें, अगर अच्छी लगे उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि मेरा आज का ये जो नेक का डिज़ाइन है वो आप सबको कैसा लगा। तो इस पैटर्न को जो है वो मैंने स्टिच कर लिया है और अब हम इसके सेंटर में से इस तरह से कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग जो है वो मैंने पट्टियों की कर ली है और यहाँ मैंने fabric पट्टी ली है, इसकी जो चौड़ाई है वो सवा इंच है। और अब हम इस तरह से इस पैटर्न को नीचे रखते हुए इसके ऊपर इस fabric पट्टी को रखेंगे और एक सूतर की जो है वो सिलाई लगा लेते हैं। तो ऐसे ही दूसरी पट्टी को भी हम पहले जो है फैब्रिक के साथ स्टिच कर लेंगे। तो दोनों पट्टियों को स्टिच करने के बाद अब हम इस तरह से इसकी piping निकाल लेते हैं। तो piping जो है बिल्कुल बराबर में एक जैसी निकालनी है ताकि हमारा नेक का डिज़ाइन वो बहुत ही खूबसूरत रेडी हो। तो दूसरी भी piping जो है वो रेडी कर लेते हैं। तो दोनों पट्टियाँ जो है वो मैंने रेडी कर ली हैं और अब हम स्केल की मदद से इस तरह से इसको इसके ऊपर रखेंगे और एक सीधी लाइन लगा लेते हैं।
और अब हम इस्त्री की मदद से इस तरह से इसको फोल्ड कर लेते हैं। जितनी हमने लाइन लगाई है उसका एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है उसको फोल्ड कर लेंगे। तो दोनों पट्टियों को जो है वो मैंने फोल्ड कर लिया। एक इंच जो है पट्टी वो रेडी हुई है। उसके बाद यहाँ पे मैंने बुकरम ले लिया है और उसको इस तरह से फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद नेक की जो चौड़ाई है वो रखेंगे सवा तीन इंच और इसकी लंबाई जो है वो रखेंगे सात इंच। तो पहले सात इंच पे निशान लगा लेते हैं और उसके बाद दो इंच पे। और अब हम दो इंच वाले निशान को छोड़ते हुए ऊपर वाला पाँच इंच का निशान जो हमने लगाया इस तरह से सीधा कर लेते हैं। और इस तरह से दोनों तरफ से हमने एक तो दोनों तरफ से लाइनें लगाते हुए अब नेक को जो है राउंड शेप दे देंगे। और उसके बाद हाफ इंच पे हम इस तरह से निशान लगाएंगे और वी शेप दे देते हैं इस तरह से। और बाहर वाली साइड पे हम इस तरह से पौने इंच पे मार्क कर लेंगे। और अब हम पैटर्न की जो है वो कटिंग कर लेते हैं। तो नेक की कटिंग कर ली है और अब हम इसको फैब्रिक पे पेस्ट कर लेंगे। तो फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है और अब हम यहाँ पे कट लगाने के बाद इस तरह से इसका एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको स्टिच कर लेंगे। तो नेक को मैंने इस तरह से स्टिच कर लिया है और धागे वगैरह कटिंग कर लेते हैं इसकी। और अब हम सेंटर में इस तरह से तय लगाते हुए सेंटर में कट लगा लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे शर्ट का फ्रंट ले लिया है और उसके सेंटर में इस तरह से नेक को रखेंगे। तो नेक को सेंटर में सेट करने के बाद अब पहले वी कट को जो है वो स्टिच करेंगे। तो वी कट को जो है वो मैंने स्टिच कर लिया है। और अब हमने जो जो पहले ये वाली पट्टी जो है रेडी की है इसको इस तरह से रखेंगे और बिल्कुल सिलाई के साथ साथ जो है हम इसको स्टिच कर लेते हैं। तो ये नेक से थोड़ी सी हम ऊपर रखेंगे ताकि हमारा वो जो नेक है उसमें अच्छी तरह से ये स्टिच हो जाए। तो इस तरह से हम बिल्कुल जो है वो सिलाई के साथ साथ इसको रखते हुए तो piping के साथ साथ जो है वो सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरह से इस पूरी पट्टी को जो है वो हम स्टिच कर लेते हैं।
और अब हम इस तरह से इसको एक वी शेप देते हुए इस तरह से इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं और धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। और इस पट्टी को भी इस तरह से मोड़ लेंगे बिल्कुल बराबर उसके। तो यहाँ से फैब्रिक जो है उसकी कटिंग कर लेंगे। तो फैब्रिक की जो है वो कटिंग करने के बाद धागे को भी कट करेंगे और इस तरह से पट्टी को फोल्ड करें, करते हुए बिल्कुल piping के साथ हम इसको जो है इस तरह से फिक्स करते हुए इसके ऊपर जो है वो सिलाई लगा लेते हैं। तो बिल्कुल हम piping के साथ साथ इसको स्टिच करेंगे। तो ऐसे ही इस दूसरी पट्टी को भी हम ऐसे ही स्टिच करेंगे जैसे हमने पहले पट्टी को स्टिच किया है। तो धागे को मैं यहाँ से मैंने कट कर लिया है और उसके बाद इस तरह से नेक को सेट करते हुए अब हम पट्टी की दूसरी साइड पे भी सिलाई लगा लेते हैं। तो ऐसे ही पूरे नेक को जो है वो हम स्टिच कर लेते हैं। तो fabric Patti को स्टिच करने के बाद अब हमने इस तरह से नेक को सेट कर लिया है और अब बिल्कुल बुकरम के साथ साथ जो है वो सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरह से पूरे राउंड शेप जो नेक है इसको स्टिच कर लेंगे, क्योंकि वी कट को तो हमने पहले स्टिच कर लिया था। तो नेक को स्टिच करने के बाद अब हम इसका एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसकी कटिंग कर लेंगे। फैब्रिक कटिंग करने के बाद इसमें के सेंटर में हम कट लगा लेंगे। इसी तरह से सारे कट लगाने के बाद नेक को पलट के जो है वो हम सीधा करेंगे। तो नेक को पलट के सीधा करेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से प्रेस करते हुए इसकी नेक की जो है वो तुरपाई कर लेंगे। तो नेक को जो है वो मैंने इस तरह से प्रेस कर लिया और अब हम इसमें बटन ये वाला स्टिच कर लेते हैं। तो ये आज का हमारा ये जो नेक का डिज़ाइन है वो रेडी हो गया। बहुत ही नीट जो है ये नेक रेडी हुआ है, बहुत ही खूबसूरत है। तो अगर आज की वीडियो अच्छी लगे उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि मेरा आज का ये जो नेक का डिज़ाइन है वो आप सबको कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिज़ाइन के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़।